कॉंग्रेस अब 2019 के तैयारी में जुट गई है और राहूल गांधी को पीम प्रजेक्ट किया जा रहा है कॉंग्रेस प्रवक्तार रंदीप सुर्जेवाला का कहना है कि राहूल गांधी मोधी का विकल्प है और देश की जनता उन्हें प्रधान मंत्री के तौर पर देखना चाती है कॉंग्रेस ने प्रधान मंत्री नेंद मोधी के अलोचना करते हुए नया तर्क दिया है पार्टी नेतार अंदीर सुर्जेवाला ने कहा है कि देश में नरंद मोदी का विकल्प केवल कॉंग्रेस प्रेजिनेंट राहूल गांदी है सुर्जेवाला ने कहा है कि देश में आज दो मोडल्स हैं एक है मोदी मोडल जो दिन में छे बार कपड़े बदलते हैं दूसरा राहूल मोडल है जो सादगी में रहते हैं और अपनी बात साफ साफ कहते हैं कॉंग्रेस सेनेतर रंदीप सुर्जेवाला ने प्रधान मंतिरी नेंद मोधी के अलोचना करते हुए कहा कि अगले साल यानि 2019 के लोगसभा चुनाओं में अपोजिशन यूनिटी बहुत एहम मानी जा रही है साथ ही रंदीप सुर्जेवाला ने कहा कि अगर विपक्ष एक जूट रहा तो लोगसभा चुनाओं में आपको बदलाओ की लहर देखने को मिलेगी सुर्जेवाला ने ये भी कहा कि अणिए में तूट के आसार नजरा रही है और दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी है जो अपोजिशन को एक जूट करती नजरा रही है जाहिर है कॉंग्रेस नेता रंदीप सूर्जेवाला का ये ब्यान आपने नेता की तारिफ में दिया गया ब्यान तो है ही साथ ही रंणिती का हिस्ता भी जिसमें वो बाकी विपक्ष को ये मैसेज देते दिख रहे हैं कि राहुल गांदी की अगवाई में ही बीजेपी और प्रधान मंतिनी नेत्मोधी को चुनोती दी जा सकती है